पता नी भाई कितने दूर जाना है यार तो भाई ये देखो अब बिल्कुल पास पहुंच गए अपने जील के खुल्पी और बोटी है भाई इसे ठंडे में तम मज़ा रहे ना खेल लाए ऐसे पांतीस घात सुग गया तो भाई अपने पहुंच गया है खल्यादोर के सामने यार स के यहां से जाते हैं भाई खलिया टब को छह साथ आर्ट किलो मेटर है है यहां से खलिया टॉप भिर्थी फॉल 26 किलो मिटर शाथ यहां से नीचे को यह रिए रील सूट हो पापा की बरी उड़ गई है यह पापा भी है साथ में यह तो चलो भाई एक ट्रेक तो करतेह अपना थामरी कुंडे चलते हैं डेड़ दो किलो मीटर का ट्रेक अब आई और वो देखो सामने दिख रहा है बाई जीरो पॉइंट और यहां फिर जानते हैं यह पंचा चुली और हन्मान बंदी रहे जय बजरंग बली थामरी कुंडे एक पवित्री जील है बांकी का आप पड़ लो भाई तो भाई यह देखो यहां पे इन फॉर्मेशन लिखी है कस्तूरी मिर्गल के बारे में और ऐसा दिखते हैं देखो कस्तूरी मिर्गल तो भाई बरभ देखो यार कितनी खतरनाक बरभ पर लखी और पैर इतने खतरनाक दकी सबस्तुर्य नैंज मैं तो चलो भाई अपने चल् fringe थामरी कुंड़ को बांकी रस्ता देखो चारो तरब बरफी बरफ है बाई बांकी फिसले ना इन रस्तों में तो भाई लोग हमारी तो गाटी सुग गी है पांतीसले घाट सुग गये काफी ज्यादा है वी सनो फॉल यार अलट डाउन होगी है चलते चलते फिर भी चले जा रहे हैं थामरी कुंड दिखाते हैं तुम्हें भाई तो भाई काफी थकान होगी यार काफी दूर चले गए हैं रस्तों में अभी भी नहीं पहुंचे मनजिल के आदे रस्ते में भी पता नहीं भाई कितने दूर जाना है यार यह कितनी सारी बरफ पड़ी हुई है साब बरफ है नीचे की तो साफी होगी यार खा लेते हैं प्यास लग रही है पानी है दाई आप पर आगे को है यह पानी पिने का थंड़ा होगे इसे बरफ कागे हुल्पी और भोटी है भाई इसे थंड़े में तम मज़ार है ना खेल लाए बरफ में साथ आठसो मिटर चलो फिर चलते हैं कैसा चलो तो भाई यह देखो यहां से पंचा चुली कि इतनी खतरनाक लग रही है और पंचा चुली के जस्ट बगल में राज रंबा और वहां दिख रहा है रालम गलेशेर क्या खतरनाक न जा रहा है यार और यहीं इतनी ज्यादा बरफ पढ़ी है भाई यह देखो तो फिर वहां तो लगा लो अंदाजा वहां पे देखो कितनी ज्यादा पढ़ी है उस साइड बरफ मैदान हो रखा है बरफ का तो चलो भाई फाइनली पहुंच गया है थामरी कुंड में वो नीचे पे रहा कुंड चलते हैं कुंड के प पास पहूंच गया अपने जील के यह देखो सामने पे नीचे पह यह रही काफी बहुंच चलो बहुंक देर बहुत भी हैं काफी आराम कल लिया अब let's go करते हैं थामरी कुंड से वापिस पिथोड़ागड की तरफ थंडा होने वाल है रस्ते में काफी तो let's go करते हैं फटा फट यह देखो भाई अपने सामने पे दिख रहा है थामरी कुंड मुंश्यारी में काफी अच्छा ट्रेक है यार तो चलो भाई अभी तो हमने बहुत दूर जाना है यार और रस्ते भी इतने स्लिप्री है ना पैर फिसलने हैं काफी फिर फिसला तो चलो भाई लेट्स गो करते हैं अब तो भाई यह देखो बरफ कितनी जादा पड़ी है पुरे पैर धसरे हैं यह तो चलो भाई अब वापी चलते हैं थामरी कुंड से बड़ा ठंडा हो रहा है यार और हमने आज ही पिथोड़ा कर जाने है तो हमको ने वाला आज काफी लेट पांकी ठंडा हो रहा है यार काफी खतरनाक न जा रहे हैं यार मुंशियारी से जैसा कि मैंने कहा था तुमसे वाई यो क्या कहा था मैंने वैसे मैं अगर उत्रा खंड में कहीं जन्नत है तो वह मुंशियारी में वाई वह तुम देख लो आँकों के सामने बांकी चलो चलते हैं बात है करते हैं कम लेस्ट गो करते हैं फटा फट यार गाड़ी के पास पहुंचते हैं गाड़ी स्टार्ट करते हैं और चलते हैं बांकी चलते चलते मूह सुग गया है यार मूह बोलते बोलते लग रहा है आराम से गिरना नहीं चाहते भाई ऐसी जग पेड़ से पता नहीं कुछ तूट रही है तो भाई अक्की भाई के जूतों के अंदर बरफ घुसगी है बांकि अपने चलते रहते हैं यार कि भाई रस्ते में बरफ ही बरफ है दुनिया भर की बरफ वो तो सही है जूते मसते हैं नौने यार जूतोंने साथ दे रख है थंड महसूसी नहीं हो रही है तो चलो भाई लेस्ट गो करते हैं गारी स्टार्ट करते हैं निकलते हैं पिथोड़ा गड की तरफ चलो बाई की सामने पाड़ी में अभी भी बरफ ही बरफ है यार और वहीं साइड है काला मुनी मंदिर बाई की थल यहां से 57 किलोमेटर दूर है तो भाई बस काला मुनी मंदिर पहुंचने वाले हैं थोड़े देर में बाई की ठंडो हुरी है यार काफी बस काला मुनी मंदिर भी पहुंचने वाले हैं सामने पर दिख गया है जै बजरंग उली तो भाई यह है काला मुनी मंदिर जै मा काली जै मा काली बाबाजी लोग निया आज कल यहां कोई सामने पर है भाई काला मुनी मंदिर चाही और मैगी खाई यहापे बांकी चलते हैं अब लेस्को करते हैं अब उन्हें वाले रस्ते में ठंडा तो भाई ये देखो कितनी सारी बकरिया जा दी है कई खतरनाक पूरी टोली आ रही है भेडो की सबसे पीछे वाले को उठाना पकड़ पकड़ इसको डाल इसको डाल पहले मार वो ठोकू ये पकड़ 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 मजा कर रहा हूं यार भाई वो देखो भाई कितना गूम के जाना है फिर ये नीचे वाली रोड में जाना है फिर नास नहीं पहुंचेंगे थोड़े देर में, चलते चलते, तो भाई अपने पहुंचने वाले हैं, बिर्थी वाटरफॉल, बिर्थी वाटरफॉल होमिस्टे, होमिस्टे तो हमें चाहिए ही नहीं, सिदे निकलते रह रहे हैं भाई, पिथोड़ा गड़को, बाकि इस रोट से दिखाते हैं तो मैं फुल पावर विव आएगा नीचे रोट से तो भाई ये देखो सामने पे दिख रहा है बिट थी वाटरफॉल बागी लैट्स गओ करते हैं फटाफट कुत्ता नी था यार बाग भी नी था वा ईरन था साय तो भाई अभी उपर को ईरन दोडा यार पानी पिने आया था नीचे को का दोडा वो एबाई वो एबाई जा रहा है उपर को देखो बाई और थी hey. अलका-अलका में चलते चलते देखो कितना मस्त वाटरफॉल आ रहा है यह देखो जा मस्त लग रहा है यार वाटरफॉल तो भाई अपने पहुंच गए है थल थल की लोकेशा ने अपनी बागी थल में गोफरो को चार्ज करते हैं यार बस एक परसेंट चार्ज रह गया इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खतम करते हैं अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार